Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं प्रोबेबिलिटी टॉपिक का। A bag contains five red balls and some blue balls. एक बैग में फाइव रेड बॉल्स हैं और कुछ blue balls भी हैं। If the probability of drawing a blue ball is double that of a red ball, blue ball को निकालने की प्रोबेबिलिटी रेड बॉल से डबल है, तो बताइए blue बॉल्स कितनी है बैग में। मेन बात तो यही है कि हमें ये नहीं पता कि बैग में blue बॉल्स कितनी है, वही निकालना है। तो हम एक काम करते हैं, सपोज कर लेते हैं यहां पर, क्या सपोज कर लेते हैं, let number of blue balls in the bag be x. मान लेते हैं कि blue बॉल्स कितनी है, x है। तो एक बात सोचिए, टोटल नंबर ऑफ बॉल्स कितनी हो जाएंगी? Total number of balls will be five तो रेड थी और x ये वाली है, तो टोटल कितनी हो गई, x plus five, right. और हमें क्या निकालने को बोला है जी, बताओ blue बॉल्स कितनी है, मतलब हमें x निकालना है। तो एक कंडीशन भी गिवन है कि blue बॉल के बाहर आने की प्रोबेबिलिटी रेड से डबल है। मतलब हमारी गिवन कंडीशन क्या है कि probability of blue ball, probability of blue ball is double than that of probability of red ball. ठीक है जी, blue बॉल की probability double ball, red ball से डबल है। अब प्रोबेबिलिटी निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? प्रोबेबिलिटी निकालने का फॉर्मूला होता है कि number of favourable outcomes upon total number of outcomes. तो blue बॉल्स मेरी फेवर में है, लेफ्ट साइड में देखो blue बॉल की प्रोबेबिलिटी कैसे निकलेगी, blue बॉल कितनी है, x है, तो ऊपर x, total number of balls x plus five, right side में ये वाला टू तो लगेगा ही, मल्टीप्लाई रेड बॉल की प्रोबेबिलिटी, रेड बॉल्स हैं कितनी, रेड बॉल्स हैं फाइव, तो ऊपर फाइव आएगा, डिनोमिनेटर में टोटल नंबर ऑफ बॉल्स और वो कितनी है, x प्लस फाइव। मैं यहां पर आपको ध्यान करवा दूं, हमने फॉर्मूला यूज किया है probability is given by number of favourable outcomes, ऊपर क्या रखते हैं हम, favourable outcomes, और डिनोमिनेटर में टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स। ठीक है जी, ये वाला फॉर्मूला हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर देखो ये नीचे x प्लस फाइव है, ये भी नीचे x प्लस फाइव है, ये तो ख़त्म हो जाएगा। हालांकि अगर आप स्टेप सीखना चाहो कैसे तो वो बता देते हैं। टू को फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, ये टेन ओवर एक्स प्लस फाइव, ये ना क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये एक्स प्लस फाइव को आप दूसरी तरफ अगर ले जाएं तो क्या बनेगा, टेन ओवर एक्स प्लस फाइव, ये एक्स प्लस फाइव उधर ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये एक्स प्लस फाइव से एक्स प्लस फाइव कट जाएगा। हमारे पास फाइनल आंसर x की वैल्यू आएगी टेन। अब x टेन आने का मतलब क्या हुआ, number of blue balls in the bag कितनी है जी, टेन है। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। अगर आपको ये कंसेप्ट समझ आ गया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करो। Thank you so much.